जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अर्चनी वंदनी प्रातः स्मरणी परम पूजनी गुरुदेव के चरणों में बारंबार वंदन कर आरंभ करते हैं। वास्तुविद्या के इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत अपन वास्तु ग्रिड यानी कंप्यूटर की सहायता से एक जो फ्री सॉफ्टवेयर है जियोजेब्रा, उसकी सहायता से किस प्रकार से ये ग्रिड बनाना, सोलह दिशाएँ बनाना, उनको एनालिसिस करना, उसको देख रहे हैं। उस क्रम में जो अपने देखने का क्रम है, उस क्रम में सोलह दिशाओं का आज तीसरा पार्ट, इसको अपन देखने का, समझने का प्रयास करते हैं। ये जो जियो जेब्रा जियो जेब्रा जो सॉफ्टवेयर है, ये कंप्यूटर, लैपटॉप और मोबाइल सब में कार्य करता है। और इसमें अपन ने जो फाइल बनाई है, जो अपन अपने स्टूडेंट्स को, विद्यार्थी को, जिज्ञासु को देते हैं, एक डेमो फाइल फ्री भी है। तो इसमें कोई भी प्लॉट साइज हो उसको अपन बना सकते हैं। नंबर एक, अभी डेमो में अपन ने चार कोने वाला प्लॉट है ना, फोर कॉर्नर वाला प्लॉट, वो कैसे भी शेप का हो उसको अपन बना सकते हैं। और उससे ये सेंटर अपने को मालूम होता है और उसमें अपन ये सोलह जोन वो निकाल सकते हैं। ये जो लाइन है रेड वाली, ये नॉर्थ को रिप्रेजेंट करती है। और वो प्लॉट यदि घुमा हुआ भी है कितनी भी डिग्री, इधर मान लो जो भी डिग्री है सेवेंटी है, तो उसके अकॉर्डिंग वो दिशा कह लो वो सब एडजस्ट हो जाती है। ये नॉर्थ, ये वाला जो बेल्ट है ये नॉर्थ, ये नॉर्थ ईस्ट, ये नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट है। तो इस प्रकार से अपन उसको कर सकते हैं, घुमा सकते हैं, देख सकते हैं, उनके जोन, उनका एरिया वो अपन निकाल सकते हैं। इसके अलावा अभी अपन उसको स्क्वायर शेप में देखने का प्रयास करेंगे ताकि आपको वो समझने की दृष्टि से थोड़ा इजी रहे, समझने समझाने की दृष्टि से वो इजी रहे, इसलिए अभी अपन उसको स्क्वायर शेप में देख रहे हैं कि कैसे एक स्क्वायर शेप में वो सारे देवता, दिशा वो अपने को दिखती है और जोन दिखते हैं। बाकी अपन किसी भी शेप में, अभी तो ये चार कॉर्नर वाले प्लॉट से दिखा रहे हैं, लेकिन बाद में अपन किसी भी आकार का प्लॉट हो, रेगुलर हो, इरेगुलर हो, वो सभी आकार पे अपन कार्य कर सकेंगे। इस क्रम में अपन ने प्रॉपर्टीज़, कैरेक्टरिस्टिक्स देख रहे हैं और कुछ अपन ने देख ली है देवताओं के नाम के माध्यम से।
ये ऐसे देवता, ये पिछले पाठ में अपन ने देखे थे और उनके गुणधर्म इसको भी अपन ने देखने का प्रयास किया था। फिर अभी आज और उसमें कुछ ऐड कर दिया, उसको कहा निघंटू। तो अपन ने जो अभी तक देखा वो ईस्ट की प्रॉपर्टी देखी, नॉर्थ ईस्ट की देखी, फिर ईस्ट नॉर्थ ईस्ट की देखी जिसको हमने जयंत नाम दिया, ईस्ट की देखी सूर्य नाम दिया, भृश की देखी ईस्ट साउथ ईस्ट की, और अग्नि तक की देखी। इनकी प्रॉपर्टीज अपन ने देखी। उसके बाद वितत को भी देखा जिसको अपन ने नाम अधर्म दिया। ये जो साउथ साउथ ईस्ट लिखा है इसको हम वितत कहते हैं अपनी देवता की भाषा में, और ये यम है। यहाँ तक अपन ने देख लिया। आज अपन यम के आगे भृंगराज, पितृ, सुग्रीव और वरुण इनको देखेंगे। तो वास्तु पुरुष के शरीर पर जितने ये देवता हैं आगे धीरे धीरे समझेंगे। अभी तो सोलह दिशा में देख रहे हैं, चार और आठ पहले देख चुके हैं। इनको शास्त्र में एक नाम दिया, कोडिफाइड करा, उसको बोलते हैं निघंटू। उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं निघंटू। और निघंटू मतलब कोडी और डिकोडिंग। तो यहाँ जिसको आप साउथ साउथ वेस्ट कहते हैं, अब अपन क्या देखते हैं? अब अपन ये साउथ साउथ वेस्ट देखते हैं। इसको शास्त्र में क्या नाम दिया? इसको नाम दिया भृंगराज। साउथ साउथ वेस्ट को नाम दिया भृंगराज, है ना। और ये कौन है? ये निरति का पुत्र है। निरति कौन है? वो अधर्म की पत्नी है और हिंसा की पुत्री है। थोड़ा सा शास्त्र की भाषा में समझ लेते हैं, है ना। समरांगण सूत्रधार, अपराजित प्रच्छा, इसमें इनके निघंटू दिए हैं, कोडिंग डिकोडिंग दिए। तो इनकी प्रॉपर्टीज को कैसे अनफोल्ड करना, इसकी इस जोन की प्रॉपर्टी को कैसे जानना, तो कैसे जानना, मैं कहा कि देखो भाई, जब व्यक्ति अधर्म का पालन करता है, अधर्म का पालन करता है मतलब अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता है और हिंसा का सहारा लेता है, हिंसक होता है, हिंसा करता है, तो ये जो पद है इसके जो दोष हैं वो लगना शुरू हो जाते हैं। इसकी जो प्रॉपर्टी है आगे समझेंगे धीरे धीरे, तो वो दोष लगना शुरू होते हैं। तो क्या होता है उस दोष के कारण? व्यक्ति भयभीत रहता है, बहुत अधिक भयभीत रहता है और नरक तुल्य कष्ट पाता है। यानी जीवन में जब व्यक्ति बहुत भयभीत रहता हो तो हमको कौन सा जोन देखना चाहिए? हमको ये जो साउथ साउथ वेस्ट का जोन है उसमें देखना चाहिए और ये पता लगाना चाहिए, समझना चाहिए कि क्या इसका कारण व्यक्ति के अधर्म का आचरण और हिंसा तो नहीं है। क्योंकि जब व्यक्ति अधर्म का आचरण करता है, कर्तव्य का पालन नहीं करता, एथिक्स नॉर्म्स को फॉलो नहीं करता है और हिंसक रहता है उसके कारण, तो क्या होता है, व्यक्ति बहुत अधिक भयभीत रहता है। तो ये किस पद का दोष निकलेगा? ये निकलेगा आपका साउथ साउथ वेस्ट का, कि साउथ साउथ वेस्ट में जब दोष होता है तो व्यक्ति कैसा रहता है, वो भयभीत रहता है। स्पष्ट हो रहा है? धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा सा इसको हल्के हल्के से समझते हुए भी चलते हैं कि कौन सा दोष है तो हमको कहाँ विचार करना चाहिए, कौन सा जोन देखना चाहिए। तो जब व्यक्ति भयभीत हो, एक होता है निर्भीक, है ना, निडर, है ना, तो वो कब होगा व्यक्ति निडर, डेयरिंग, साहसिक निर्णय लेने वाला? एक तो इस बेल्ट में देखेंगे बाद में, और दूसरा कौन सा बेल्ट है, ये साउथ साउथ वेस्ट का है। इसमें जब दोष होगा तो व्यक्ति भयभीत रहने वाला होगा, हिंसक करने वाला होगा और अपने जो इथिक्स और नॉर्म्स हैं उसको फॉलो नहीं करेगा। क्लियर हो रहा है थोड़ा सा? हम्म? अब थोड़ा सा साउथ वेस्ट की प्रॉपर्टीज़ को देखने का, समझने का प्रयास करते हैं। तो साउथ वेस्ट की जो प्रॉपर्टीज़ है उनके देवता का जो नाम है वो है पितृ, पितृ, और उनका जो निघंटु कह दो वो भी पितृ है। और क्वालिटीज़ की जब अपन बात करते हैं तो कहा परंपरा, यानी जो पीढ़ी दर पीढ़ी एक दूसरे से जो चली आ रही है परंपरा, लीनेज कह लो, वंश परंपरा कह लो, गुडविल कह लो, ये उसको रिप्रेजेंट करता है। और किसको रिप्रेजेंट करता है? ये मोह को रिप्रेजेंट करता है, महामोह, अटैचमेंट, कि जब व्यक्ति बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ से अटैच्ड है और उसके कारण उसके निर्णय प्रभावित हो रहे हैं, तो उस अटैचमेंट के कारण वो गलत निर्णय लेता रहता है, उलझता रहता है और निरति यानी मृत्यु की ओर अग्रसर होता है। तो जब हम किसी चीज़ से बंध जाएं और बंधने के कारण हम गलत निर्णय लेने लगें, इसका मतलब वेस्ट साउथ वेस्ट का वो दोष है। उसकी क्या प्रॉपर्टीज़ बताई शास्त्र में, क्या कहा इस पद में? जब दोष हो तो क्या उसके लक्षण होते हैं? उसको धन प्राप्ति में बाधा होती है, निर्धन होता है, अपमानित होता है, उसको तिरस्कार मिलता है, वो लोभी होता है, दंभी होता है, और चीटिंग या चीट कह लो, ऐसा उसमें एक गुण आ जाता है, दुर्गुण आ जाता है और बेईमान होने की आशंका रहती है। कब? जब साउथ वेस्ट में दोष होता है। अपनी एक पुस्तक है 45 देवताओं की कैरेक्टरिस्टिक्स, है ना, तो उसमें ये सारे पूरे जो 45 देवता हैं, 45 जो पद हैं, देवता हैं, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स बताइए। उसी में जो साउथ वेस्ट है उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को अपन ने देखने का, समझने का प्रयास किया। और एक ग्रंथ है उसका नाम है विष्णु धर्मोत्तर पुराण, उसमें ये जितने भी दिक्पाल हैं, चाहे वो इंद्र हो, चाहे वो अग्नि हो, चाहे यम हो, निरृति हो, वरुण हो, वायु हो, कुबेर हो, ईश हो, इन सबके कैरेक्टरिस्टिक्स और गुण बताएं। तो अपन ने कहाँ कहाँ से ये सब संकलित किया, कहाँ कहाँ से ये कैरेक्टरिस्टिक्स कलेक्ट की, उसका ग्रंथ का नाम है विष्णु धर्मोत्तर पुराण। संस्कृत का जो ग्रंथ है निघंटु, और जो वास्तु के ग्रंथ हैं सम्रांगण सूत्रधार, अपराजित प्रच्छा, इन सब ग्रंथों के आधार पर अपन ने ये जो दिशाएं हैं, इनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको अनफोल्ड करने का प्रयास किया। तो आज अपन ने क्या देखा? आज अपन ने देखा निरति, ये जो भृंगराज है इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को देखी, और भृंगराज की कैरेक्टरिस्टिक्स को अपन ने ये जो वेस्ट साउथ वेस्ट वाला है उसका देवता का नाम बताया भृंगराज, और गुण उसका बताया निरति का पुत्र। निरति को बताया कि ये अधर्म की पत्नी और हिंसा की पुत्री है, तो इनका जब आचरण करेगा तो व्यक्ति कैसा रहेगा, भयभीत रहेगा। उसकी कुछ गुण को समझा और अपन ने पितृ के गुण को देखने का, समझने का प्रयास किया। आगामी पाठ में ये मनु को, इनको अपन देखने का प्रयास करेंगे। मनु है, वरुण है, शोष है, और जो अभी आप लोग भी प्रैक्टिस करते हैं, हम तो उसको थोड़ा कम वो वेटेज वगैरह देते हैं एरिया के हिसाब से। तो आगे अपन वो बार चार्ट के कौन सा जोन, उसका एरिया कितना है, जैसे मान लो ये वाला है तो ये एरिया थोड़ा ज़्यादा है तो इसका ये थोड़ा टावर ऊपर रहेगा, बाहर रहेगा, बाहर में इसका एरिया ज़्यादा बताएंगे। जैसे ये दिशा घूमी और ये जो जैसे पद को भी अपन चाहो तो लाल डाल दो तो नॉर्थ ईस्ट ज़्यादा है, तो नॉर्थ ईस्ट है, साउथ वेस्ट है, साउथ ईस्ट है, नॉर्थ वेस्ट, ये चार पीक आ गए। इनको अपन समझेंगे आगे, जब ये अपन इसको घुमाते हैं तो कैसे कैसे वो जोन है ना, वो कौन सा जोन अभी 45 डिग्री पे आ गए तो वो दूसरा जोन बढ़ गए, नॉर्थ ईस्ट जो है वो कम हो गया यहाँ पर, ऐसा। तो उनको अपन समझेंगे, देखेंगे, जानेंगे। तो ये सब अपन ने इसको सरल करके ये जियो जेब्रा में बनाया है, जो अपन अपने मेंबर्स को, विद्यार्थी को देते हैं। तो अभी इतने ही कह के वाणी को विराम देते हैं। आगामी पाठ में और देवताओं को देखने का प्रयास करेंगे। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।